सब लोग फटाफट से अपना कैमरा ऑन कीजिए। तो जैसा कि आप लोग सब जानते हैं, इंडियन इंस्टीट्यूट के लिए एग्जाम्स जो है वो आज से रफली ट्वेंटी डेज के बाद चालू हो जाएंगे, ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव डेज के बाद। सो मेन जो कंसर्न्स जो हैं कि क्या अभी लास्ट थ्री वीक्स का जो स्ट्रैटेजी होना चाहिए ताकि आ, हम लोग एकदम अच्छे से एग्जाम में परफॉर्म करें। तो मैं खुद इंडियन इंस्टीट्यूट का मेंबर हूँ। सबसे फर्स्ट पॉइंट जो मेरे को ये लगता है कि 70 to 75% of the students, they are scared just because they see very biased results of the Indian Institute. Why am I using the word biased? Because it does not give a true picture of how many students have studied for the exam and they have attempted well. देखो, एग्जाम में सौ में अगर पांच लोग पास हो रहे हैं तो वो ट्रू पिक्चर नहीं है। सौ में पचास लोग पढ़ नहीं रहे हैं, ये भी हम लोग को देखना पड़ेगा। सो, अगर पचास लोग पढ़ रहे हैं, उनमें पांच हो, पास हो रहे हैं, मतलब ऑलरेडी वो पांच परसेंट नहीं है, वो दस परसेंट का रिजल्ट है। ठीक है, पहला चीज ये, बहुत लोग यहाँ पर रिपीटर्स हैं। मैं एकदम ऑनेस्ट सजेशन दूंगा, मैंने इंडियन इंस्टीट्यूट का रिवीजन नोट्स बना के दिया है C M C S C B papers में, आप लोग को सिर्फ वही फॉलो करना है। और जो सीपी वन में है, सीपी वन के स्टूडेंट्स को भी सिर्फ दो, बहुत ज्यादा मत करना। 2019 जब से जब से करिकुलम हमारा चेंज हुआ है, सो 2019 से आप चालू करिए। We have 2019 uh, से अभी तक का रफली नाइन पेपर्स are there. तो सीपी वन में तो मैं रिकमेंड ही नहीं करूंगा कि और कुछ भी लोग पढ़ें, ठीक है ना। सीपी वन हो गया, सीपी टू हो गया, सीपी थ्री हो गया, ठीक है। सो इन तीनों में ही हम लोग का एक एक मॉक इवैल्यूएशन है इन डेप्थ। तो मैं सबको रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग सब मॉक सबमिट करिए। एंड जो C M C S C B है उसमें हमारे काफी सारे मॉक पेपर्स हैं। अगर आप मॉक नहीं दोगे so I personally don't feel कि आ, आप अच्छा कर पाओगे एग्जाम में। एक मॉक देना जरूरी है, उससे आपको ये समझ में आएगा कि आ, आप कितना अभी पानी में हो, आपको कितना आता है, आप तीन घंटे में कितना नंबर का पेपर कर पा रहे हो, आपका Excel में कितना हो रहा है, आपका पेपर ए में कितना हो रहा है। सो दो से तीन सेट ऑफ मॉक मेरे को पर्सनली लगता है कि सबको देना चाहिए। सीपी वन टू थ्री में हमारे लिए पर्सनली उतना पॉसिबल नहीं है, तो इसलिए हमने एक इन डेप्थ इवैल्यूएशन रखा है मॉक का। So that is the thing. And students जो लोग भी एसपी लेवल दे रहे हैं हमसे करके, मैं सबको एकदम कॉमन कॉमन पॉइंट्स पहले बताना चाहूंगा कि अब से बिल्कुल भी बाहर का मत खाइए। लास्ट का तीन हफ्ता प्रॉपर पूरा होम कुक फूड खाइए ताकि आपको लेथार्जिक नहीं फील हो, और कम खाइए थोड़ा, ठीक है। जो लोग भी रात में लेट पढ़ रहे हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है, सुबह जल्दी उठ के पढ़ रहे हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट जो लोग भी माने अपना स्लीप साइकिल को बिल्कुल भी खराब मत कीजिएगा। छह घंटा का नींद बहुत जरूरी है और ट्राई करिए कि जो टाइम में एग्जाम है उस टाइम पे आप बहुत अवेक रहो। सो what happens is कि भाई डेली आप सुबह उठ गए, आप साढ़े, आपका फॉर एग्जांपल बारह से तीन एग्जाम है, फॉर एग्जांपल बारह बजे तक लंच वंच करके आप डेली बारह से तीन सो रहे हो, तो ऑब्वियस सा बात है ना, एग्जाम डे वाले दिन आपको उस टाइम पे बहुत आंख बंद सा होगा, लेथार्जिक फील होगा। सो जो एग्जाम का टाइम है उस टाइम पे you should be the most awake, माने दिन में सबसे एक्टिव आवर्स आपका वही होना चाहिए। दूसरा, सारे पेपर्स के लिए लाइव क्लास चल रहे हैं बट बहुत कम मात्रा में स्टूडेंट्स आ रहे हैं। जैसे मात्रा में स्टूडेंट्स आ रहे हैं हम लोग भी वैसे ही हैं, हम लोग भी उसी मात्रा में क्लास देंगे। और कोई ये नहीं बोल सकता है कि मेरा टाइमिंग मैच नहीं कर रहा है, मेरा टाइमिंग मैच नहीं कर रहा है। Most of the classes for IAI is happening on weekends. सारे एक्सपर्ट फैकल्टीज है, सबने IAI से क्लियर किया है जो पेपर वो लोग पढ़ा रहे हैं। I personally don't feel कि फैकल्टीज में कोई भी प्रॉब्लम है एंड Classes अभी इसी तरीके से चलेंगी। आपको अगर कोई भी कंसर्न है क्लास रिलेटेड, कोई भी डाउट है, IAI का अलग जो ग्रुप है उसमें पोस्टिंग करिए, ठीक है। खास करके जो लोग भी सीपी लेवल दे रहे हैं, मैं बार बार बोल रहा हूं, आप लोग सब वर्किंग है, जो वर्किंग प्रोफेशनल है, दिन में तीन घंटा निकालना बहुत जरूरी, अत्यंत आवश्यक। आज से वीकेंड के सारे प्लान को कर दीजिए कैंसिल। सैटरडे संडे पूरा फुल ऑन पढ़ना पड़ेगा। बाहर जाइए, बाहर जाके कितना टाइम आप इन्वेस्ट कर रहे हो वो भी हम लोग को देखना बहुत जरूरी है, ठीक है ना। बाहर गए और चार पांच घंटा निकल गया वैसा नहीं होना चाहिए। वीक में एक दिन बाहर निकला समझ में आता है, एक घंटा डेढ़ घंटा के लिए, that's still fine, but आप एवरी now and then, आप एवरी डे आपको वैसा नहीं होगा। ऑफिस आवर्स जो है उसके सुबह उठ के पढ़िए, शाम को पढ़िए, सब लोग उसी तरीके से ही मैनेज करते हैं। जो कॉलेज के स्टूडेंट्स हैं, मैं रिकमेंड करूंगा आपको कि पूरा रिगरस रहिए अपने पढ़ाई के साथ में एंड प्रैक्टिस बहुत जरूरी है। फ्लो में, फ्लो को मत तोड़िए। डेली जो लोग का भी दो पेपर है, जैसे पेपर ए पेपर बी, तो डेली पेपर बी को प्रैक्टिस में रखिए, डेली पेपर बी को प्रैक्टिस में रखिए, वो बहुत जरूरी है। पेपर बी अगर आप नहीं करोगे तो फिर आप पास एग्जाम नहीं कर सकते हो एंड उसका सबसे Best तरीका है कि आप मॉक दीजिए, ठीक है। एंड इंडिया का ही कंटेंट को फॉलो कीजिएगा, अभी आईएफओ रिलेटेड कोई भी कंटेंट मत करिएगा।
I guess हमारे सारे लाइव क्लास में एकदम क्लियरली विजिबल है। अगर आपको इंडियन इंस्टीट्यूट से पास होना है तो आपको अभी भी इतना टाइम है, मैं आपको अभी भी बोल रहा हूँ, सबका सिलेबस तो एक बार खत्म हो ही गया होगा। आज से भी कोई अगर अच्छे से पढ़े तो नौ टर्म का पेपर, जैसे मान लो जिसका दो दो एग्जाम है, जैसे ए और बी, तो नौ टर्म मतलब अट्ठारह दिन तो आज से है ही। खाली वो इंडियन इंस्टीट्यूट का रिसोर्स को करिएगा और कुछ मत करिएगा। वो इंडियन इंस्टीट्यूट, मैं आज का क्लास रखा ही इसीलिए हूँ कि ये बोलने कि डेली पढ़ना है और इंडियन इंस्टीट्यूट का रिसोर्स को करना है और मॉक देना है। मॉक में बहुत कम एंट्रीज आ रहे हैं, not expected, but आप हमारा ही काम आसान कर रहे हैं, सो we are glad कि आप जैसे स्टूडेंट्स हमारे पास में हैं। I'll, I'll recommend for practical papers like CP 1 2 3, बार बार मैं रिपीट कर रहा हूं, मॉक दीजिए, मॉक दीजिए। एक एक जो भी इवैल्यूएशन होता है वो या तो एसोसिएट Actuary करता है या फिर क्वालिफाइड फेलो Actuary करता है। तो CP 1 2 3 वाले स्टूडेंट से खास अनुरोध है, लाइव क्लास और मॉक दीजिए और कुछ भी मत करिए, और IAI का पेपर सॉल्व करिए। और एक जो सबसे बड़ी बात जो इंडियन इंस्टीट्यूट में होता है कि क्वेश्चन बहुत डिफिकल्ट आ जाता है बहुत बार, जो लोअर लेवल पेपर्स में होता है, सी एस में जो होता है कि क्वेश्चन बहुत डिफिकल्ट आ गया। अब अगर क्वेश्चन बहुत डिफिकल्ट आ गया तो क्या करें, तो क्या करें, तो कुछ तो करके आना ही पड़ेगा ना उसमें, एकदम उसको ऐसे पूरा ब्लैंक नहीं छोड़ना है। हम लोग को पूरा पूरा ट्राई करना है कि भाई हम लोग आ, मतलब उसको अटेम्प्ट कर रहे हैं, तो पहले तो जो जो आता है वो सब अटेम्प्ट करो, फिर जो हल्का हल्का लग रहा है वो पेपर पूरा पढ़ना बहुत जरूरी है, क्योंकि टुवर्ड्स the end आप देखोगे पेपर में एकदम इजी इजी क्वेश्चंस आ गए जो आपने अटेम्प्ट ही नहीं की, तो वैसा बिल्कुल मत करना, ठीक है। एग्जाम का हॉल टिकट डाउनलोड कर लो, अपना सेंटर देख लो, घर से सेंटर कितना दूर है, तो ये सब भी बहुत जरूरी है। जो कुछ कुछ कॉमन कॉमन पॉइंट्स है। और एग्जाम में हॉल टिकट ले जाना मत भूलना, अपना आईडी प्रूफ ले जाना मत भूलना, क्योंकि ये सबसे पैनिक क्रिएट होता है, ठीक है ना। आज जैसे मान लो कैलकुलेटर है तो एग्जाम के टाइम पे कैलकुलेटर नहीं चल रहा है, ये सब टाइप का एरर नहीं होना चाहिए। बहुत जगह बहुत जन मेरे को IAI का सेंटर का कंप्लेन करता है कि सर वहां पर सेंटर में ये प्रॉब्लम हुआ, वो प्रॉब्लम हुआ, तो हर चीज को पूरा प्रॉपरली आप लोग देखो, वहां पर पैनिक करके कुछ नहीं होगा। ऐसा हो सकता है कि भाई आपका लैब, आपका कंप्यूटर नहीं चल रहा है या फिर थोड़ा स्लो चल रहा है, तो जो आपको सिस्टम दिया गया है आप वहां पर पहले उनसे बोलो कि देखिए सर ये प्रॉब्लम है, आप उनको क्लियरली ये प्रॉब्लम पहले विजिबल कराओ, ठीक है ना। एंड अगर ऐसा कुछ भी होता है कि आपको सही मदद नहीं मिलता है उनके सेंटर से, तो आप हमसे जुड़िएगा एग्जाम के बाद में, we'll try to escalate the issue, ठीक है, अलग-अलग तरीके से। बट ऐसा हो सकता है कि भाई आपके लैपटॉप में, माने जो आपको वहां पर सिस्टम दिया जा रहा है पेपर बी के लिए, उसमें प्रॉब्लम हो, तो अ, मतलब उसको पूरा प्रॉपरली फेस करिएगा विथ कॉन्फिडेंस, ठीक है। वो आपको पहले वो लोग को बताना है, वो लोग डेफिनेटली एक ऑल्टरनेटिव सोल्यूशन देंगे, बट अगर वो लोग ऐसा कुछ नहीं कर रहे हैं, फिर वो लोग बोल रहे हैं हम जो है वैसा ही टाइप का, अगर कुछ वैसा आपको रिस्पॉन्स नहीं आएगा मोस्टली, बट अगर आता है तो आप उस चीजों को प्रॉपरली पूरा डॉक्यूमेंट करिएगा, ठीक है, कि क्या क्या हुआ है, and we need to basically, क्योंकि पहले ऐसा एक दो बार हुआ है तो ये चीज मेरे को आपको बताना था, बट मोस्टली ऐसा नहीं होगा because the centres have evolved a lot, have evolved a lot, ठीक है। और मतलब देखिए मेन काम हमारा वहां पर जाके एग्जाम देना है, सेंटर सुंदर है खराब है, पंखा चल रहा है, एसी चल रहा है, ये सब ये सब बकवास बात प्लीज इशू मत लेके आना, ठीक है। हो सकता है मतलब मैंने भी सीए का एग्जाम दिया है तो centres are not that great, ठीक है ना, तो we can not expect the institute to give us five star hotels etcetera, तो उसमें कोई कंपैरिजन नहीं है। आपका बेसिक है कि आपको शीट मिला है कि नहीं मिला है, वो मिला है, बस आपको लिखना चालू करना है, that's it, ठीक है। हाँ, कोई लैपटॉप कोई डेस्कटॉप में एरर है तो उस चीज का प्रॉपरली वो लोग से पोलाइटली बात करिए, वो लोग उसका सोल्यूशन आपको पक्का निकाल के देंगे, ठीक है। एसी चल रहा है, वो सब लैविशनेस हम लोग एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो प्रॉपर मतलब अपना एग्जाम का वेस्ट नहीं करना है। हो सकता है ऐसा कि भाई कुछ आप करने जा रहे हो और आपको ना आ रहा हो तो वो आगे बढ़ जाइए, जितना आ रहा है उतना करिए, फिर आगे बढ़ जाइए। हो सकता है कोई क्वेश्चन में आपको पॉइंट्स नहीं आ रहे हो दिमाग में, पॉइंट्स नहीं जनरेट हो रहा हो, तो जितना आ रहा है आप वो करके फिर आप आगे बढ़ो। IAI के एग्जाम में सबसे ज्यादा जो मेरे को लगता है वो है कॉन्फिडेंस। एक भी बच्चा यहाँ पर जो आज सेशन अटेंड कर रहा है, जो भी ये रिकॉर्डिंग देखेगा, वो बिल्कुल भी ऐसा नहीं सोचेगा कि वो एग्जाम में बैठेगा ही नहीं। प्रिपरेशन कम हुआ है, ज्यादा हुआ है, IAI का पेपर सॉल्व करिए, थोड़ा बहुत फास्ट फास्ट करिए, रिविजन करिए, एंड एग्जाम में जरूर बैठना है। जो लोग का भी दो एग्जाम है, पेपर ए और पेपर बी, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है कि अगर पहला एग्जाम खराब हो गया या फिर मान लो कुछ भी अटेम्प्ट नहीं हुआ, फाइल नहीं सेव हुआ, कुछ भी ऐसा, कुछ भी ऐसा एक्स वाई जेड कुछ भी ऐसा होता है, तो एग्जाम लेकिन प्रॉपरली पूरा देने जाना है। दोनों एग्जाम इंडिपेंडेंट है। हो सकता है ऐसा कि पेपर ए बहुत डिफिकल्ट आ जाए, पेपर बी बहुत डिफिकल्ट आ जाए, बहुत सारे में दो दो पेपर्स है, CP2 है, CP1 है, CMCS है, ठीक है ना। तो ऐसा हो सकता है एक पेपर एक एक पेपर बहुत डिफिकल्ट आ जाए, तो ऐसा नहीं सोचना है कि मेरा तो कुछ नहीं होगा। It's a relative performance, it's a relative performance. Relative performance का मतलब क्या होता है कि भाई तुम जैसा किया वैसा ही ना बाकी लोग भी किया होगा, जो चीज तुम्हारे लिए डिफिकल्ट है वो चीज बाकी लोग के लिए भी डिफिकल्ट है, पढ़ता तो सब लोग हम ही लोग से है। तो वो एक चीज तुमको दिमाग में रखना है। दूसरा चीज तुमको ये दिमाग में रखना है कि कोई भी टाइप का इनअप्रोप्रिएट मीन्स में हम लोग को आ, वो नहीं होना है कि भाई चीटिंग वगैरह वो सब, वो लोग बहुत स्ट्रिक्ट है, एकदम पकड़ लेगा तो सीधा दो साल तीन साल के लिए बैन कर देगा। वैसा कोई भी टाइप का हरकत करना मेरे हिसाब से तो पागलपंती होगा, वेस्ट होगा एकदम, मतलब ठीक है। तो कोई भी टाइप का चीटिंग वगैरह में, क्योंकि आपको नहीं पता है सामने वाला सही कर रहा है, सामने वाला गलत कर रहा है, सामने वाला सही कर रहा है लेकिन आपको वो सही बता रहा है कि नहीं बता रहा है, क्योंकि IAI में सेंटर्स में हो सकता है कि लोग थोड़े क्लोज क्लोज बैठे, तो मतलब वो सब में बिल्कुल भी दिमाग मत लगाइएगा, आपको जितना आता है उतना ही कीजिएगा, ठीक है। और एक बात, और एक बात जो है, जो जो पहले आता होगा वो सब पहले करिएगा एंड प्लीज आगे बढ़ जाइएगा, स्टक मत होइएगा। जैसे Excel में खास करके ऐसा होता है, सी पी टू में मैंने देखा है कि भाई मान लो कोई आपको Excel में मॉडल बना रहे हो, आगे नहीं बढ़ पा रहे हो, तो कोई भी रैंडम फिगर लेके आगे बढ़ जाओ। आप ये चीज हमेशा दिमाग में रखना कि अगर आप आगे मॉडल पूरा कंप्लीट नहीं किए तो आपका कोई नंबर नहीं मिलेगा, लेकिन अगर आपने कोई भी एक रैंडम वैल्यू जहां आप स्टक हो गए हो उसका आगे लेके मेन मॉडल पे मार्क्स होता है। आज जैसे कोई भी चीज का ना फॉर्मूला स्टैंडर्ड का मार्क्स होता है, it's not कि राइट आंसर का तो मार्क्स होता ही है, बट मेन है कि वो प्रोसेस आपको आता है कि नहीं आता है। आप कोई भी फॉर्मूला लिख रहे हो लोअर लेवल पेपर्स में, C M, C S, C B में, तो आप उसको पहले डिफाइन करिए उस चीज को कि आप क्या चीज का फॉर्मूला यूज कर रहे हो, वहां आपको नंबर मिलेगा। आप प्रॉपर स्टेटमेंट लिखो, वहां आपको नंबर मिलेगा। सीपी वन में एकदम सिंपल हिसाब है, जितना नंबर का है उससे डबल पॉइंट्स लिखिए, एकदम अच्छे से एक्सप्लेन करिए, आपको आप पक्का पास हो जाएंगे, ठीक है। पॉइंट्स एकदम अच्छे से लिखिएगा और बहुत ब्रॉड सोच के लिखिएगा, same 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 points मत लिखिएगा, ठीक है। क्वेश्चन क्या सेलेक्ट कर रहे हैं देखिए वो बहुत जरूरी है। एकदम मान लीजिए एकदम आ, आपने ऐसा ऐसा मतलब सेलेक्ट कर लिया है क्वेश्चन जो बहुत डिफिकल्ट है, जिसमें डेढ़ दो घंटा चला जाएगा, वैसा टाइप का क्वेश्चन। बहुत सारा क्वेश्चन जानबूझ के ट्रिक क्वेश्चन डाला जाता है आपके पेपर में कि वहां आपका टाइम वेस्ट हो और आपको स्ट्रेस हो, तो वैसा बिल्कुल भी हम लोग को नहीं करना है, ठीक है। तो वो वो एक चीज है। मैंने आपको सेंटर में देखिए कोई भी टाइप का गंदा हरकत मत करिएगा कि चीटिंग हो गया, बदतमीजी से बात हो गया, वैसे मत। वैसे बहुत बार होता है कि मान लो आपका डेस्क क्लीन नहीं है फॉर एग्जाम्पल, तो वो सब वहां आप एग्जाम देने जा रहे हैं, चीज समझिए, वहां आप अपना मानसिक संतुलन अपना, फॉर एग्जाम्पल मैं मैं इंडियन फैमिलीज का बात करता हूँ, ठीक है, कि आप एग्जाम देने जा रहे हो, आपके घर पे छोटा सा झगड़ा हो गया, don't get affected in the exam week, that is very important to keep your mental peace. वहीं आप समझ लो आप ट्वेंटी थर्टी परसेंट मैच हार जाओगे, आप अपना मेंटल पीस अभी से एग्जाम तक नहीं खो सकते हो। आपको प्रायोरिटाइज करना पड़ेगा, प्रायोरिटाइज आपको ये करना पड़ेगा कि भाई मेरा एग्जाम है अभी और मेरे और मेरे एग्जाम के बीच में नहीं आ सकती है। कोई आपको बड़ा से बड़ा ऑफर आ जाए कि भाई तू मेरे लिए ये कर दे, पचास हजार, लाख रुपया, दो लाख, कुछ नहीं, कुछ भी नहीं। जैसे बहुत सारे स्टूडेंट्स पार्ट टाइम जॉब करते हैं, इंटर्नशिप्स ढूंढ रहे होंगे, कोई बहुत लोग जॉब स्विच करने का सोच रहे होंगे, तो वो सब चीजें पे अभी ध्यान नहीं देना, अभी एग्जाम टाइम है।
एंजॉयमेंट करना है एग्जाम के बाद, कुछ भी करना है एग्जाम के बाद। घर में कोई भी टाइप का दे-, हो रहा है, कुछ भी प्रॉब्लम हो रहा है, वो सबको साइड रख के पहले अभी अपना एग्जाम पे फोकस करिए, बहुत जरूरी है। I know, I know बहुत लोग को प्रॉब्लम होता है, मैं, मैं खुद ये सब चीज से गुजर चुका हूँ और बहुत कॉमन चीज है। आज घर पे किसी को हेल्थ प्रॉब्लम हो सकता है, तो हर चीज आप अपने ऊपर मत लीजिए। आप अभी आपका कर्तव्य सिर्फ ये है कि आपको एग्जाम पे फोकस करना है, जो आपसे बन सकता है वो आप करिए, बट अपना जो एक बेसिक शेड्यूल है उसको मत खराब कीजिए, उसको कोई भी चीज के लिए आप उसको मत खराब कीजिए। दिन में चार से पांच घंटे आपको पढ़ने ही है। और आप ए, और बहुत लोग रिपीटर्स हैं, ऐसा बिल्कुल मत सोचिएगा कि अब की बार आप बहुत ज्यादा अपने पे हर चीज ले लेते हो, स्ट्रेस ले लेते हो अपना करियर को लेके, हर चीज को लेके, तो वो आपको इम्पैक्ट एग्जाम में करता ही है। आज यहाँ पर बहुत सारे लोग हैं जिनको मैं जानता हूँ वो सेकंड अटेम्प्ट थर्ड अटेम्प्ट दे रहे हैं, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं। आज बहुत सारे लोगों को मैं जानता हूँ यहाँ पर जो लोग का सिलेबस अभी सिक्सटी परसेंट कंप्लीट हुआ है, तो क्या हो गया, तो क्या हो गया, एटलीस्ट पूरा हंड्रेड परसेंट से एग्जाम तो दीजिए। आज ऐसी कोई बात नहीं, आज कोई भी चीज अगर आप करना चाहें तो अभी से भी आप उसको अच्छे से करेंगे तो आप कर सकते हैं। मैंने पर्सनली, अ, बहुत लोग को गाइड किया है और मैंने देखा है सी एस टू जैसा पेपर पंद्रह दिन बीस दिन के एफर्ट में, अ, प्रॉपरली पूरा पढ़ के क्लियर किया गया है। पहले का भी नॉलेज था बट वो जो टुवर्ड्स the end होता है, जैसे आज हम लोग का कॉमन एक क्या है, कॉमन सबका, अगर मैं अगर आज मैं सबका कॉमन एक सिचुएशन समझूं तो सबका फिफ्टी सिक्सटी परसेंट हुआ होगा सिलेबस, सबको डर लग रहा होगा एग्जाम में कैसे, तो वो सब मत सोचिए, सबका ऐसा ही रहता है। आप ये सोच रहे हैं कि आप काम कर रहे हैं, आपका कंपनी ज्यादा काम करा रहा है, सबका कंपनी ज्यादा, खाली आपके कॉलेज में अटेंडेंस प्रॉब्लम ऐसा नहीं है, सबका वही प्रॉब्लम है, सबका सेम प्रॉब्लम है, ठीक है ना। तो सबके लाइफ में प्लस माइनस सबका लाइफ में आप कितना कंसिस्टेंट रह सकते हैं वो बहुत मैटर करता है। कंसिस्टेंसी से अगर आप करेंगे तो आपका ये कोर्स चार साल में भी खत्म हो सकता है, और लोगों ने किया है, हमारे सेंटर से ही किया है। पांच साल, साढ़े पांच साल, छह साल में लोगों ने कोर्स पूरा खत्म किया है। प्रॉब्लम क्या है कि आप वो विजन देख ही नहीं पा रहे हो, आप वो विजन सोच ही नहीं पा रहे हो कि मेरे को यार दो साल बाद, मेरे को तीन साल बाद, मेरे को चार साल, पांच साल बाद मेरे को क्वालिफाइड Actuary बनना है। आप वो विजन के साथ रिलेट ही नहीं कर पा रहे हो, आपको लगता है ये तो पॉसिबल ही नहीं है। आप ही जब, आप ही जब खुद उसको सोच रहे हैं कि पॉसिबल नहीं है, आप जब तक खुद ही नहीं सोचेंगे कि आप कर सकते हैं तो आप करेंगे कैसे? पहले तो वो सोच लाइए अपने अंदर में कि हम कर सकते हैं। CM1 में अगर चार परसेंट भी रिजल्ट है, दस जन भी पास हो रहे हैं ढाई सौ में, तो उसमें मैं हो सकता हूं। पहले तो आपको खुद को सोचना पड़ेगा ना, करने वाला तो कर ही रहे। आज कोई भी IAI में डिफिकल्ट एग्जाम आता है तो उसमें आप अगर देखेंगे डिफिकल्ट एग्जाम तो आ रहा है, बट आपका पासिंग भी तो, अ, मार्क जो है वो भी तो फिफ्टी है ना। डिफिकल्ट पेपर है तो क्या हुआ, पासिंग मार्क भी तो कम है, वो भी तो हम लोग को सोचना पड़ेगा।
आज हम लोग को वो भी तो देखना पड़ेगा ना कि जहां आईएफओ में आपका 60 65 है, वहां IAI में तो 50 मार्क्स ही है। आप वो सोचो। दूसरा चीज, पेपर अगर डिफिकल्ट आता है तो खाली आपके लिए नहीं आया, सबके लिए आया है, ठीक है ना। आप वो सोच के और प्लीज मॉक दीजिए। जब तक आप मॉक नहीं देंगे आप उस चीज को फेस करने के लिए रेडी ही नहीं है, तो आप डायरेक्ट एग्जाम में कैसे होगा वो चीज। एटलीस्ट दो सेट ऑफ मॉक दीजिए, मैंने खुद नहीं दिया है। आप अपना इवैल्यूएशन करिए, आप उस चीज को फेस नहीं कर पा रहे, आपको उस चीज को फेस करना पड़ेगा। फेस करेंगे मतलब आप मॉक दे रहे हैं, ठीक है ना। वो चीज बहुत जरूरी है आपके लिए। प्लस और और जो है बहुत ज्यादा रिजिड शेड्यूल मत बनाइएगा अपने लिए कि भाई आ, सुबह चार घंटा फिर दो मिनट का ब्रेक, उस टाइप का मत बनाइएगा। एकदम रिलैक्स्ड रहिए, काम रहिए। दो चीज मान लीजिए दो क्वेश्चन कम भी हुआ तो कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन IAI का पेपर करना बहुत जरूरी है। अगर मान लीजिए आपका सिलेबस कंप्लीट नहीं भी हुआ है तो आप पहले IAI का पेपर्स करिए, संग संग फटाफट अपना सिलेबस करिए, लेकिन IAI का पेपर में जो क्वेश्चन है वो करना बहुत जरूरी है, ठीक है ना। नौ टर्म का पेपर करना बहुत जरूरी है। सीबी लेवल के लिए जो बच्चे सीबी वन टू दे रहे हैं एकदम प्रैक्टिस में रहिए। एमसीक्यू पे खासा ध्यान, एमसीक्यू प्रैक्टिस पे खासा ध्यान, because you know CB2 is 40% MCQ and CB1 is 20% MCQ, तो उस पे बहुत खासा ध्यान। हो सकता है सीएमसीएस में भी एमसीक्यू आए, बट आता है तो उसका प्रॉपर एक्सप्लेनेशन देके उसको पूरा सॉल्व करके आइएगा। ये दुविधा में मत रहिएगा कि एमसीक्यू है तो खाली टिक करने से चल जाएगा। I am telling for CMCS not for CB, confusion मत क्रिएट कीजिएगा। CB1 and CB2 में सिर्फ खाली आपको टिक करना है, बट सीएमसीएस में ज्यादा ज्यादा नंबर का भी आया हुआ है, तीन नंबर चार नंबर का भी आया हुआ है, वहां पर आप एक्सप्लेन करके आएंगे तो बेटर रहेगा। आप लिख मैंने पूरा सोल्यूशन निकाल के आएंगे तो अच्छा रहेगा, ठीक है। और उसके बाद में पहले जो इजियर टॉपिक्स है पहले आप उसको पिकअप करिए, ठीक है। और मतलब उस तरीके से आप कर करके अपना सिलेबस को बढ़िए। जो पास्ट में जो भी हो गया उसको भूल जाइए। आज से भी अगर आप पढ़ेंगे, आज से भी अगर आप पढ़ेंगे, दिवाली है बारह तारीख का, धनतेरस है दस तारीख का, नौ तारीख तक दो हफ्ता है, दो हफ्ता में हर चीज पॉसिबल है, हर चीज मुमकिन है। जो कॉलेज स्टूडेंट्स है थोड़ा एक्स्ट्रा कॉलेज से छुट्टी ले लीजिए अगर सिलेबस कम खत्म हुआ है तो। जो वर्किंग है थोड़ा एक दो पेड लीव ले लीजिए, ताकि मतलब आपका जो है वो एग्जाम बार बार नहीं आएगा। देखिए एग्जाम फिर अब छह महीना बाद ही आएगा। कसर कुछ भी मत छोड़िएगा, दो घंटा कम सोएंगे तो भी कुछ नहीं होगा। जो लोग नौ आठ घंटा सो रहे हैं, छह घंटा भी सोएंगे तो भी चलेगा, छह घंटा से कम सोने से नहीं चलेगा, नहीं तो पूरा दिन माथा दुखेगा। रिवीजन प्रॉपर करना बहुत जरूरी है और अपना पूरा एक, एक रफ शेड्यूल अपना बना लीजिए कि भाई मेरे को मेरे को इस दिन को ये रिवाइज करना है, इस दिन को ये रिवाइज करना है, टॉपिक वाइज जाइए। आप सिलेबस में आगे कितना बढ़ रहा है वो देखिए, कितना घंटा पढ़ रहे हैं, घंटा वाइज शेड्यूल नहीं होता है। शेड्यूल ऐसे बनाया जाता है कि आज मेरे को फॉर एग्जांपल CM1 का term structure of interest rate करना है, तो term structure of interest rate अच्छे से करना है मतलब करना है, उसमें कितना भी टाइम लग जाए, उस तरीके से टॉपिक वाइज आप बनाइए। हम लोग क्या करते हैं, हमको तीन घंटा, तीन घंटा पढ़ने से कुछ भी नहीं होगा ना। और हमेशा जब रिवीजन करें तो फर्स्ट पेज से करना जरूरी नहीं है। आज कोई बच्चा CS1 दे रहा होगा यहाँ पर, और अगर वो बच्चा ये सोचता है कि मैं बार बार रैंडम वेरिएबल से चालू करूं तो वो बच्चा शायद गलत है। उसको चालू करना चाहिए डिफिकल्ट टॉपिक, जैसे कि उसको चालू करना चाहिए कॉन्फिडेंस इंटरवल, हाइपोथेसिस टेस्टिंग, उसको चालू करना चाहिए आपका कोरिलेशन, रिग्रेशन, बेजियन, जीएलएम, ये उसका स्ट्रेटेजी होना चाहिए। उसके बाद वो जो इजियर टॉपिक्स है उसमें आएगा। आज कोई CM2 कर रहा है तो उसको ये देखना चाहिए कि ज्यादा से ज्यादा, ज्यादा ज्यादा कहाँ से आ रहा है, पहले वो ज्यादा ज्यादा कहाँ से आ रहा है, पहले वो ज्यादा ज्यादा वाला टॉपिक को करो। आज CM2 mostly working professional दे रहे हैं जिनके पास टाइम कम रहता है, जिनका Excel में एक्सपर्टीज है, तो पहले Excel को अपना फास्ट ग्रिप में लाइए। अब जब आप रिवाइज करेंगे तो आप कैसे करेंगे, रिवाइज वो करिए, देखिए कि भाई चैप्टर्स वन टू एट बहुत ईजी है, पहले मैं इसको निपटाता हूँ, नाइन टू इलेवन, ट्वेल्व टू, उस तरीके से करिए। ट्वेंटी ट्वेंटी वन करना बहुत जरूरी है, जहां से तो आप जब एक बार IAI का पेपर करेंगे तब आपको मोटा मोटी आइडिया लग जाएगा। आज जो सी-, जो, आज जो बच्चा CS2 दे रहा है वो सर्वाइवल करेगा, वो न्यू टॉपिक्स करेगा, समझ रहा है, तो वो CT6 करेगा, फिर वो मार्क, क्योंकि मार्कोव डिफिकल्ट भी है, चैलेंजिंग भी है, बट आता है इंडियन एग्जाम्स में। तो आज आप ये मान के चलिए, मैं आपको अभी बोल दे रहा हूं कि 20 नंबर पेपर आपको नहीं आएगा, समझ में ही नहीं आएगा, बट 80 नंबर तो आएगा, 80 में 50 तो ला सकते हैं। तो passing is not a big thing. पहले अपना पासिंग मार्क्स सिक्योर कीजिए, फिर आगे बढ़ेंगे। जो बच्चे का रैंक आता है, जो बच्चे का रैंक आता है वो बच्चा का बहुत बार नाइंटीज में भी मार्क्स होता है, बहुत बार फिफ्टीज में भी मार्क्स होता है। तो इतना डिविएशन आप समझ रहे हो। तो पॉइंट ये है कि कॉन्फिडेंस के साथ एग्जाम देना और अपने मन में ये सोचना कि हाँ भाई मैंने जो किया है वो सही किया है, ये कॉन्फिडेंस के साथ आपको एग्जाम देना है, तभी आप इंडियन एग्जाम को एस कर पाएंगे। और एग्जाम वाले दिन एक अच्छा नींद बहुत जरूरी है, एग्जाम वाले दिन कुछ नहीं पढ़ना वो भी जरूरी है। बहुत सारे बच्चों को मैंने देखा है कि सुबह सुबह एग्जाम हॉल में वहां पर भी जा रहे हैं, वहां पर भी पढ़ रहे हैं। नहीं, ऐसा कोई दरकार नहीं है, ऐसा कोई दरकार नहीं कि एग्जाम वाले दिन भी आपको पढ़ाई करनी है। मेरे को पर्सनली ये लगता है कि एग्जाम के एक दिन पहले तक अच्छे से पढ़ के सो जाओ, फिर और दोबारा वैसे बार बार उतना वो मत करो, एकदम फ्रेश रखो अपना वो दिन, एकदम फ्रेश रखोगे तो एकदम अच्छा रहेगा। उसके बाद में अगर हम लोग बात करें तो लाइव क्लास जो भी डाउट्स है वो आप वहां पर पूछ लो, ठीक है। CS1 में, CM1 में ज्यादा करके Classes हो रहे हैं, CM2 में भी लोग आ रहे हैं, CS2 में भी आ रहे हैं, CP1 2 3 में भी आ रहे हैं। तो आप प्लीज करिए उसको। और सब लोग प्लीज आज से दो हफ्ता है, हर हफ्ता में मिनिमम मॉक दो, ठीक है। बहुत ज्यादा लेट अगर देगा तो फिर हम चेक करके दे नहीं पाएगा, हम अभी बोल दे रहे हैं। 25 तारीख है, 5 तारीख तक दिया, 10 तारीख तक दिया, समझ में आता है हम चेक करके दे देगा। बट फिर क्या होगा, एक संग अगर सबका आएगा तो हम लोग उतना फिर फटाफट फटाफट नहीं दे पाएंगे, ठीक है। तो ये भी एक चीज है, रिवीजन अच्छे से करना, अच्छे सोना, अच्छा खाना, एंड प्लीज थोड़ा सा अपना, जैसे मान लो दिन में तुम 15 मिनट ही हो गया, 15 मिनट थोड़ा सा एक्सरसाइज करो, माइंड थोड़ा सा फ्रेश होगा। कोई योगा कर लिया 15 मिनट, या फिर मान लो 15 मिनट तुम घर का नीचे कोई मैदान है वहां चला गया, वो सबसे भी क्या होता है, माइंड फ्रेश होता है। माइंड को ब्लॉक मत करो अपना, ठीक है ना। और थोड़ा कोई फ्रेंड लोग है जो लोग बोलता है कि नहीं भाई मिलना है, तो वो लोग को अपना घर बुला लो 15, वहां पर क्या होगा आधा एक घंटा तुम्हारा ट्रैवल टाइम बच जाएगा। उस तरीके से थोड़ा मैनेज करना पड़ता है बेटा। एग्जाम का टाइम में हर समय एंजॉयमेंट ही, हंसी ठट्टा, वो सब ठीक बात नहीं है। अभी थोड़ा सिंसियर होके अभी हम लोग को एक महीना पढ़ना है। आज मैं भी एग्जाम दे रहा हूँ, I would not like to disclose which exam I am giving, but मैं भी अपना एग्जाम दे रहा हूँ, तो मैं थोड़ा बहुत टाइम क्लास के बाद, क्लास के इधर उधर तो निकालना पड़ता है। आज मेरे को पता है भाई अगर मेरा बिजी शेड्यूल है 8 से लेके 8 बजे तक, तो मैं सुबह टाइम निकालता हूँ आधा एक घंटा, तो वो क्या है कि करना पड़ता है। वो तुम लोग को कंसिस्टेंट, तुम लोग जब देखेगा कि भाई सिर्फ इतना सा ही तो बात था, मेरे को कंसिस्टेंट ही तो रहना था एग्जाम तक, थोड़ा क-, कोई दिन कम पढ़ाई होगा, कोई दिन ज्यादा पढ़ाई होगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। कोई दिन एकदम पढ़ने का इच्छा नहीं करे तो किताब बंद कर दो, कोई दिक्कत नहीं है। तुम देखो तुम्हारा एक घंटा के अंदर मन करने लग जाएगा दोबारा से। बट क्या है, डरना मत एग्जाम से बिल्कुल भी, 2 नंबर ही आए कोई दिक्कत नहीं है। एक लड़की है वो मेरे सेंटर में ज्वाइन की, उसी दिन मॉक टेस्ट था, उसने 2 ही क्लास किया था डेमो वाला वो, लेकिन वो मॉक टेस्ट में बैठ गई। मॉक टेस्ट में उसको 2 नंबर आया, बट वो लड़की का वन ऑफ द हाईएस्ट है C S, uh, C T three में अपने टाइम में। तो मॉक टेस्ट से बहुत इंसान का दिमाग खुलता है, हम तो यही जानते हैं, उसको बहुत सारा गलती अपना पता लगता है कि वो कहाँ पर कैसे क्या और इम्प्रूव कर सकता है, ठीक है। हमारा चेकिंग अब की बार और भी अच्छा होगा, थोड़ा और डिटेल्ड हम लोग कमेंट्स वगैरह ऐड करेंगे, तो इसलिए सब लोग मॉक दो, ठीक है। और किसी को अगर कोई भी क्वेरी है तो प्लीज बोलो। एक बात हमेशा याद रखना, 3 घंटा मतलब 180 मिनट है, तो हम लोग को उसके हिसाब से ही पेपर लिखना है। 180 मिनट में 100 नंबर का पेपर लिखना है, तो डिवाइड करके लगना। जहां तुमको लगता है कि भाई ये क्वेश्चन मेरा बहुत ज्यादा टाइम ले रहा है, आगे बढ़ जाना। वो टाइम पे ध्यान रखना बहुत जरूरी है। पता है, जो टाइम अपना ढंग से मैनेज कर लिया ना, वो एग्जाम में वो फेल नहीं होगा।
मतलब टाइम अपना ढंग से मैनेज करना। एक क्वेश्चन मान लो दस नंबर का है, तो वो तुम लोग का दिमाग में समझ होना चाहिए कि भाई दस नंबर का क्वेश्चन है, मेरे को एक नंबर के लिए 1.8 मिनट एलोकेट किया गया है, तो ये क्वेश्चन में 20 से 25 मिनट से ज्यादा नहीं लगना चाहिए। जहाँ तुम देख रहे हो 22-23 मिनट हुआ, लेकिन तुम्हारा 40% ही क्वेश्चन हुआ है, अभी इसमें और एक घंटा लग जाएगा, वहीं उस क्वेश्चन को वहीं छोड़ के आगे बढ़ जाना। पहले देखो कि कहाँ पर तुम्हारा टाइम बच रहा है, फिर उसको आके अटेम्प्ट, वहीं देखो चार नंबर के चक्कर में तुम्हारा पंद्रह नंबर का क्वेश्चन छूट जाएगा। वो सब टाइप का हरकत मत करना। मेरे संग हुआ हुआ सीपी टू में, एक चीज में अटक गया था, आगे कुछ नहीं किया, पैंतालीस मिनट तक दिमाग काम करना बंद कर दिया था। कितना सिंपल था, मैंने रैंडम नंबर बैठाया, मैंने सब में हंड्रेड हंड्रेड बैठाया और मैं आगे बढ़ गया, मैंने पूरा मॉडल कंप्लीट कर दिया। फिर तो वो चीज हर टाइप का एग्जाम खाली कंटेंट का टेस्टिंग नहीं है, वो तुम्हारा माइंडसेट, वो तुम्हारा प्रोफेशनलिज्म, वो तुम्हारा टाइम मैनेजमेंट, हर चीज को चेक करेगा। It's a skill test. तुमको अपने टाइम को भी एकदम पूरा ढंग से प्रॉपरली पूरा मैनेज करना है। और ये मत करना कि पेपर ही अच्छा चला गया तो पेपर भी ऐसे ही दे दिया, पेपर भी खराब चला गया तो पेपर भी दिया ही नहीं, अगला बार देंगे। अभी सबके मन में ये सब फीलिंग आना चालू हो गया होगा, डर लगता है तो इंसान कुछ भी सोचता है, हम अगला अटेम्प्ट में दे देंगे अच्छे से पढ़ के, वो सब बकवास सबका मन में आने चालू हो ही गया होगा। वो सबको अवॉइड करो, अवॉइड करो जो थॉट्स आ रहे हैं मन में। Let them pass like clouds but don't let them affect you. Exam देंगे, इसी अटेम्प्ट में देंगे और पास भी होंगे, ठीक है ना। अरे जो बच्चा एग्जाम दिया ही नहीं वो तो वैसे ही फेल है, वो तो वैसे ही फेल है। एटलीस्ट दे के तो फेल हो, एग्जाम का फीस भरा है तो दे के तो फेल हो, ठीक है ना। ये चीज है। और सीबी लेवल पेपर ये सब में बिल्कुल भी ऐसा मत सोचना फ्रेंड लोग बोल दिए हम तो कुछ नहीं पढ़े थे, हम तो दो दिन पहले पढ़े थे, तीन दिन पहले पढ़े थे, ये सब बिल्कुल फ्रेंड का बात मत सुनना। खास करके CP two, CP three, CB one, CB two, ये सब में बात बहुत फैलता है कि हम तो कुछ नहीं पढ़े थे, ऐसे ही पढ़ के दिए थे, तुम इतना स्ट्रेस मत लो, तीन दिन पहले से पढ़ना चालू करना, बकवास बिल्कुल मत सुनना। तो ये सब क्या है, पूरा प्रॉपर प्रिपरेशन के साथ दो, और जितना हो सकता है उतना अच्छे से पूरा प्रिपेयर करो, ठीक है। और कोई भी अगर <clears throat> सो बेसिकली अच्छे से करना उस चीज को, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। आप बस खाली IAI का पेपर्स कर लीजिए अच्छे से, that will be sufficient, ठीक है ना। तो 2019 से चालू करिए एंड या फिर रिसेंट से चालू कीजिए और पीछे जाइए, क्योंकि हो सकता है एक दो पेपर आपका छूट जाए, तो एकदम अच्छे से पूरा मैनेज करिए। And my best wishes to you. और अगर किसी को IAI, अभी मैं एक महीना पूरा IAI के सर्विस पे हूँ, अगर किसी को कोई भी प्रॉब्लम है, आपको कोई भी चीज का मतलब सोल्यूशन नहीं मिल रहा है, पाँच छह घंटा हो गया है, आप डायरेक्टली मेरा पर्सनल नंबर पे मेरे को मैसेज कर सकते हैं। मैं आपको नंबर भी दे दे रहा हूँ मेरा, ठीक है ना, चैट बॉक्स में, ठीक है। आप ग्रुप में मेरे को टैग कर दो, ठीक है, इस नंबर पे मेरे को टैग कर दो, मैं अपना दूसरा नंबर भी दे दे रहा हूँ, ठीक है ना।
लाइव क्लास सबका चल ही रहा है, क्लास में अगर कोई भी प्रॉब्लम है आप मेरे को डीएम करो, उसमें मैं पूरा उसका सोल्यूशन आपको निकाल के दूँगा, ठीक है ना। Thank you all of you, एकदम अच्छे से पढ़ो। एग्जाम तक कैसे मैनेज करे, revise, just, just to pass paper. देखो टॉपिक वाइज पढ़ने में और पेपर सॉल्व करने में क्या होता है ना, जब तुम एक पेपर सॉल्व करता है तो आ, तुम्हारा पूरा कॉन्सेप्ट काम में आता है एक साथ। मतलब it's like कि तुम्हारा सारा नॉलेज काम में आ रहा है, मतलब तुम्हारा जो सारा CS1 का नॉलेज है वो तुम तीन घंटा में रिवाइज कर रहा है जब आप एक पेपर सॉल्व करते हो, तो वो सबसे बड़ा चीज है, ठीक है ना। तो इसीलिए पेपर सॉल्विंग से क्या होता है, अगर तुम देखेगा आज तुम एक दिन में अगर दस घंटा पढ़ रहे हैं तो मेरे को ये लगता है कि दस घंटा में तुम पूरा C M one, C S one paper A paper भी रिवाइज कर सकता है। तो तीन तीन घंटा इसका हो गया और दो दो घंटा पेपर बी का हो गया, तो एक तरीके से तुम हर दिन कर सकता है उस चीज को। तुम नौ दिन इसी को रिपीट कर, ठीक है, और फिर उसी को रिपीट कर, मतलब नौ अठारह हो गया। तो एक दिन में सी एम वन का दोनों एक एक पेपर, सी एस वन का दोनों एक एक पेपर, कुछ तेरा छूटेगा। तो बेसिकली इसी पैटर्न को तुम दो बार कर ले बस, that's it, you are done, you are done with your preparation. तो वो चीज है। यस, मैंने वही बोला है गजल, मैं बार बार वही चीज रिपीट कर रहा हूँ कि 2019 से, मतलब it's, it's my, it है, it, it works wonders actually. Past papers करना it works wonders. और अगर आपके पास में टाइम है तो आप एक्स असाइनमेंट कर सकते हो, आप वाई असाइनमेंट कर सकते हो, आप मॉक पेपर सॉल्व कर सकते हो। और भी अगर आपको टाइम है आपके पास में तो आप, अ, मैट के पीछे के क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो, ठीक है ना। सो इस तरीके से ही प्रिपरेशन आप अपना करिए पूरा, ठीक है। So thank you all of you. और अगर किसी को कोई भी प्रॉब्लम है सो प्लीज मन में कोई भी क्वेरी मत रखना कि सर क्या सोचेंगे, सर बहुत बिजी रहते हैं, आपके लिए ही बिजी रहता हूँ सुबह सात बजे से लेकर रात के ग्यारह बजे तक। सो आप मेंबर पे हमको मैसेज करना and you will get apt reply, ठीक है। Thank you all of you.
Thank you sir.